नमस्कार, मैं कविता, आप सभी का कविता जाधव रेसिपी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर पैनकेक्स। मटर पैनकेक्स बनाने के लिए मैंने आधी कटोरी मटर लिए हैं, एक प्याज जिसको मैंने इस तरह से ऐसे लंबे लंबे बारीक कट कर लिए हैं, एक कटोरी गेहूँ का आटा, नमक, लहसुन लहसुन के इस तरह से बारीक बारीक पीसेस करना है, अजवाइन, जीरा, लाल मिर्च पाउडर। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आटा गूंद लेंगे। उसके लिए लेंगे एक कटोरी गेहूँ का आटा, आधा चम्मच अजवाइन, टेस्ट अनुसार नमक। नॉर्मल हम जैसे रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही हमें आटा लगाना है। ऊपर से लगा देंगे थोड़ा सा तेल और इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम पैनकेक्स के लिए स्टफिंग रेडी कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल, लहसुन, थोड़ा सा जीरा, प्याज और उसी के साथ डाल देंगे टेस्ट अनुसार नमक। नमक हमें थोड़ा कम लेना है। हाई फ्लेम पे दो मिनट में प्याज अच्छे भून गए हैं। अब डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप आपके टेस्ट के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हो। अब डाल देंगे मटर। अब लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे ताकि मटर अच्छे सॉफ्ट हो जाए। मटर को ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है। इस तरह से हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है। अब हम गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारा स्टफिंग और आटा दोनों रेडी हो गए। अब हम बनाएँगे पैनकेक्स। इस तरह से आटे की हम छोटी छोटी लोई डिवाइड कर लेंगे। इस तरह से गोला बनाना है, फिर साइड से प्रेस करते हुए उसको फैलाना है। और इसके अंदर डालेंगे स्टफिंग। और इस तरह से साइड्स को हम दबा लेंगे।
आप देख सकते हो इस तरह से हमारा पैनकेक रेडी हुआ, हुआ है। इसी तरह से हम बचे हुए आटे के भी पैनकेक्स बना लेंगे। इस तरह से हमारे सारे मटर पैनकेक्स रेडी हो गए हैं। अब हम इनको शैलो फ्राई कर लेंगे। शैलो फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन में डालेंगे एक चम्मच तेल। आपको अगर डीप फ्राई पसंद है तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हो। पैनकेक्स को ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। इस तरह से आप प्रेस कर लीजिए। अब हम गैस फ्लेम मीडियम कर देंगे और अच्छे से ब्राउनिश होने तक इनको शैलो फ्राई होने देंगे। मीडियम फ्लेम पे तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इनको पलट देंगे। आप देख सकते हो कितना अच्छा ब्राउन कलर आया है। मीडियम फ्लेम पे दो मिनट हो गए हैं और दूसरी साइड से भी बहुत अच्छे ब्राउन हो गए। अब हम गैस फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और करेंगे सर्व। इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बना है। आप इसको ग्रीन चटनी, टोमेटो सॉस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो।
हमारी ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी होगी तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.